Floor with flat puzzle questions for bank PO prelims exams. Floor based questions कैसे होंगे उसके बारे में बात करते हैं। सवाल है ten persons M N O P Q R S T U and V are living in a two different flat. ठीक है, ये दस लोग हैं जो कि दो डिफरेंट फ्लैट में रह रहे हैं, flat one and flat flat two of a five storey building. पांच स्टोरी बिल्डिंग है, उसमें दो टाइप के फ्लैट है, flat one and flat two, but not necessary in the same order. Flat one is to the west of flat two. तो अगर आप डायरेक्शन वाइज बात करेंगे तो नॉर्थ साउथ, एक सेकेंड, डायरेक्शन वाइज अगर बात करें हम तो यहां पे आपको देखने को मिलता है north south east and west. Means जो लेफ्ट हैंड साइड है वहां पर होगा हमारा वेस्ट, राइट हैंड साइड पर होगा ईस्ट। ठीक है, तो फ्लैट वन जो है ना वो वेस्ट में है, मतलब फ्लैट वन इस तरफ है, किसके? फ्लैट टू के, फ्लैट टू इस तरफ होगा। ठीक, the lower most floor is numbered one and the floor immediately above is number two and so on. अब इसके इसका जो लोअर मोस्ट फ्लोर है उसका नंबर दिया हुआ है वन, तो हम लोग यहाँ पे नंबर ले लेते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ये हो गए पांच फ्लोर। ठीक है, ये हो गया फ्लैट वन जो कि वेस्ट में है और ये हो गया फ्लैट टू। इनकेस अगर सेकंड कंडीशंस बनती है, पॉसिबिलिटीज अगर बनती है तो हम यहाँ पे उसे ड्रॉ कर सकते हैं, तो उसके लिए हम लोग ने एक्स्ट्रा स्पेस रखा हुआ है। चलिए अब देखते हैं क्या दे रहा है, बोल रहा है सवाल में। The lower most floor number यहां तक हो गया था। ठीक, U lives on an even number floor and two floors below S in the same flat. तो यू जो है वो इवन नंबर फ्लोर में रह रहा है, मतलब यू यहां पर हो सकता है, इवन नंबर फ्लोर ये है, या यहां पर हो सकता है। साथ में two floor below S means S जहां पर भी होगा उसके नीचे टू फ्लोर बिलो होना चाहिए कौन? यू। मतलब ऐसी कंडीशन बनने वाली है कि एस के टू फ्लोर बिलो होना चाहिए यू, और क्योंकि ये सेम फ्लैट में इसलिए हमने इसे इस बॉक्स में बंद कर दिया ताकि हमको ये समझ में आ सके कि दोनों एक ही टाइप के फ्लैट में रहने वाले हैं। ठीक, अब यहां पर जो u है वो इवन पे होना चाहिए। अगर मैं u को फोर पे रखूंगा तो s रखने के लिए ऊपर जगह नहीं है, मतलब डेफिनेटली u यहां पर आना चाहिए, कहां पर, सेकेंड नंबर के फ्लोर में, ठीक है। अच्छा, एक केस और हो सकता है क्या कि u फ्लैट वन में ना होके फ्लैट टू में रहे। तो अगर u फ्लैट टू में हुआ तो इसके ऊपर एक स्पेस छोड़ के हो जाएगा कौन, S, ठीक है। तो ये कंडीशन हमने कर ली है क्या, U lives on an even number floor and two floors below S in the same flat, ठीक। आगे क्या बोल रहा है, only one floor is there between S and R. S और आर के बीच में सिर्फ एक ही फ्लोर है। एस और आर के बीच में अगर एस एक फ्लोर है तो आप देखिए आर को ऊपर नहीं भेज सकते, मतलब आर को नीचे ही आना चाहिए और एक फ्लोर होना चाहिए। ये देखिए फ्लोर का गैप है, एक फ्लोर, ये फ्लोर के गैप के बाद आर यहां पर आ जाएगा और यहां पर एक फ्लोर के गैप के बाद एस के साथ आर, एक फ्लोर के गैप के बाद आर यहां पे आ जाएगा, ठीक। Who lives immediately above T, S and R, S के बारे में बात हो रही है और एस जो है ना, sorry, only one floor is there between S and R, S और आर के बीच में एक फ्लोर है। फिर आगे क्या बोल रहा है, R who lives immediately above T in same flat, R जो कि इमीडिएटली अबव है किसके, टी के, वो भी कहां पर, सेम फ्लैट में, मतलब आर के, आर जो है वो टी के जस्ट ऊपर है, वो भी सेम फ्लैट में। ये हो गया आर जो कि है टी के ऊपर, मतलब सेम फ्लैट मतलब फ्लैट वन में अगर आर है तो आर टी को भी फ्लैट वन में ही रहना चाहिए। यहाँ पे आर अगर फ्लैट टू में है तो टी भी same flat, same flat flat two में ही रहेगा, ठीक। आगे देखते हैं, both M and Q lives on the top most floor where Q lives to the east of M. M और क्यू कहाँ रह रहे हैं, टॉप फ्लोर पे, मतलब फ्लोर फिफ्थ पे रहने वाले हैं क्यू और एम। ये हो गया क्यू और एम के लिए क्या है, टॉप फ्लोर रिजर्व्ड है। क्यू जो है वो ईस्ट में है, ईस्ट में है मीन्स यहाँ इस तरफ होना चाहिए, राइट हैंड साइड में, किसके, एम के। तो यहाँ पे एम के ईस्ट में हो गया Q. Q lives on the top most, M and Q lives on the top most floor where Q lives on the east of M. Same यहाँ पे भी Q lives to the east of M. अब आगे बढ़ते हैं, one floor is between Q and N where both lives in different flat. Q और एन के बीच में एक फ्लैट का डिफरेंस है। क्यू और एन के बीच में एक फ्लैट मतलब यहां पे आना चाहिए एन। अब एन या तो यहां पर आ जाएगा या यहां पे आएगा, लेकिन आगे क्या बोला है, एक फ्लैट फ्लैट का तो गैप है, वन फ्लोर का तो फ्लैट नहीं, फ्लोर का गैप है क्यू और एन के बीच में, और दोनों के दोनों कहाँ रह रहे हैं, डिफरेंट फ्लैट में रह रहे हैं। डिफरेंट फ्लैट में रह रहे हैं मतलब अगर क्यू यहाँ पर फ्लैट टू में रह रहा है तो एन को हमें यहाँ पर फ्लैट वन में रखना होगा। क्यू अगर यहाँ पर फ्लैट टू में है तो एक फ्लोर के गैप के बाद एन को यहाँ पे फ्लैट वन में रखना होगा। आगे देखते हैं, the number of the floor below N is one more than the number of floors above P. N के नीचे जितने भी फ्लोर हैं वो कितने हैं, एक ज्यादा है। किससे ज्यादा है, पी के ऊपर जो फ्लोर है उनसे, पी के ऊपर जितने फ्लोर है उससे एक ज्यादा है। ठीक है, तो एन के नीचे अगर दो फ्लोर है, यहां देखिए एन के नीचे कितने फ्लोर है, दो फ्लोर है, तो पी के ऊपर एक फ्लोर होना चाहिए, मतलब पी के ऊपर एक फ्लोर मतलब पी यहां पे आ जाएगा। यहां पे देखिए एन के नीचे अगर दो फ्लोर है तो पी के ऊपर एक फ्लोर होना चाहिए, ये कंडीशन भी हमने कर दी है। The number of floors below N is one more than, जो एन के नीचे जो फ्लोर है ना वो एक ज्यादा है, तो यहाँ देखिए एन के एन के नीचे दो फ्लोर है मतलब एक ज्यादा, तो पी के ऊपर कितने होने चाहिए, पी के ऊपर एक फ्लोर होना चाहिए, ये भी हमने कर दिया। लास्ट स्टेटमेंट है O lives below V, O lives below V but not in the same flat, लेकिन वी के नीचे तो रह रहा है लेकिन सेम फ्लैट में नहीं रह रहा है। ठीक है, तो O lives below V but not in same flat, और अगर हम लोग यहां पे वी और ओ को रखेंगे तो देखिए सेम फ्लैट में हो गया, मतलब कि रॉन्ग हो गया, तो ये स्टेटमेंट, ये जो कंडीशन है ये रॉन्ग हो गई, और ये जो कंडीशन है ये हमारा हो जाएगा आंसर। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, उन क्वेश्चंस के हम लोग आंसर इजीली दे सकते हैं। ठीक।